To doctor Easy online pharmacy classes. आज हम डिस्कस करेंगे synthesis of nitrofurantoin. Nitrofurantoin एक broad spectrum antibacterial drug है। Nitrofurantoin एक नाइट्रोफ्यूरान डेरिवेटिव ड्रग है। It is a nitrofurantoin derivative drug. क्यों? क्योंकि इसके स्ट्रक्चर में नाइट्रो ग्रुप और फ्यूरान ग्रुप दोनों पाए जाते हैं, इसीलिए ये एक नाइट्रोफ्यूरान डेरिवेटिव ड्रग है। अब बात करते हैं इसकी सिंथेसिस की, तो ये दो स्टेप में कंप्लीट होती है। फर्स्ट स्टेप में है synthesis of one amino hydantoin और सेकंड स्टेप में condensation of one amino hydantoin with five nitro two furaldehyde. ठीक है, अब हम डिस्कस करेंगे first step synthesis of one amino hydantoin कैसे बनेगा। वन अमीनो हाइडेंटोइन बनाने के लिए दो स्टार्टिंग मटेरियल है, hydra hydrazine plus chloroacetic acid. Hydrazine का एन एच टू को इस तरीके से लिख लिया, ठीक है, एन एच टू मतलब दो हाइड्रोजन नाइट्रोजन से अटैच है। इसके बाद ये है chloroacetic acid, C H two group से सी एल लगा है। जब दोनों आपस में रिएक्शन करती हैं तो हाइड्राजीन का एच और क्लोरोएसिटिक एसिड का सी एल दोनों आपस में रिएक्शन करके क्या निकालते हैं, एच सी एल। और तब क्या होता है, ये जो C H two C O H है इस एन से एड जुड़ जाएगा। ये देखिए जुड़ गया, इस एन से क्या जुड़ गया, C H two C O O H. जो कंपाउंड बन के आया आया है उसका नाम है hydrazoin acetic acid. Next step में क्या होगा, ये हाइड्राजोइन एसिटिक एसिड रिएक्शन करेगा sodium cyanate plus H C L से। तब क्या होगा, ये जो पोटेशियम है, पोटेशियम किसका, पोटेशियम साइनेट का पोटेशियम, ठीक है, प्लस प्लस एच सी एल का सी एल, ये दोनों आपस में रिएक्शन करके क्या निकल जाएंगे, के सी एल के रूप में। कैसे कैसे देखिए, ये ब्रेक होगा किसके, H plus C L negative में, और ये जो ब्रेक होगा वो ओ माइनस और के प्लस में, तो इसका प्लस के प्लस और इसका सी एल, क्या बन जाएगा, के सी एल। ठीक है, नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, नेक्स्ट स्टेप में ये ब्रेक होगा, ये वाला बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड जो सी एन है, सी एन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड है, ये ब्रेक होगा। वो कैसे ब्रेक होगा, इस इस पे माइनस इस पे प्लस, ठीक है। तो क्या होगा, ये जो एच है, ये वाली जो एच है वो इस पे जुड़ जाएगी, तो ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, एन एच में। ठीक है, ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, एन एच में, और ये इनके बीच क्या हो जाएगा, डबल बॉन्ड हो जाएगा, ये ओ माइनस और सी सी प्लस है।
ठीक है, तो इसको अगर और अच्छा समझना हो तो ऐसे लिख लेते हैं। ये देखिए इधर हमने लिख लिया O minus C triple bond N, ये बॉन्ड तोड़िए, एन, एन पे माइनस आ गया, सी पे प्लस आ गया, तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, ओ, इनके बीच क्या हो जाएगा, डबल बॉन्ड। क्यों? क्योंकि इस पे माइनस ये प्लस, ये दोनों मिलके क्या बनाएँगे, बॉन्ड, डबल बॉन्ड बना देंगे। ये देखिए double bond C double bond N, जो एन माइनस था, एन माइनस पे ये एच चला जाएगा, एच प्लस, तो क्या बन जाएगा, एन एच। ठीक है, अब क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, नेक्स्ट स्टेप में ये फिर से बॉन्ड टूटेगा, इस पे माइनस और इस पे प्लस, तो ये क्या हो जाएगा, सी डबल बॉन्ड ओ और इस पे प्लस, इस पे क्या होगा, एन एच माइनस। ठीक है, अब देखिए ये N H, N H minus, ठीक है, एन पे जो माइनस है वो क्या करेगा, अब यहाँ पे बॉन्ड, इसी समय यहाँ ये बॉन्ड टूटेगा, कैसे, ये ऐसे टूटेगा, इस पे माइनस आ जाएगा, इस पे प्लस, ये जो H plus है ये इस पे अटैक करेगा। ठीक है, ये H plus अटैक करेगा किस पे, इस, तो ये कन्वर्ट हो जाएगा, देखिए किस पे, C double bond O H plus, ये किस में हो जाएगा, एन एच टू में। ठीक है, एन एच टू में। ठीक है, समझ में आ गया। अब ये जो C plus है वो यहाँ पे अटैक करेगा, इससे बाइंड होगा। ठीक है, इससे बाइंड होगा जाके। देखिए कैसे, ये एन एच टू, ये एन एच टू हो गया, ये एन ये हो गया, ये कौन सा एन हो गया, एन माइनस वाला। ठीक है, ये सी एच टू, ये सी एच टू, ये सी ओ ओ एच, ये देखो सी ओ ओ एच, तो यहाँ पे क्या जुड़ जाएगा अब, इस ये वाला, ये वाला सी जुड़ जाएगा इस एन से, तो क्या हो जाएगा ये, ये देखिए सी ओ हो गया, दूसरा क्या हो जाएगा, ये एन एच टू। ठीक है, ये हो गया आपका एन, इसको एच ऐसे लिख लीजिए आप, ठीक है, एच, ये बन गया। इसका नाम है सेमी कार्बाजो, कार्बाजिडो acetic acid, semi carboxydo acetic acid. Next step में होगी हाइड्रोलिसिस। क्या होगी, नहीं, डिहाइड्रेशन होगा, यहाँ पे होगी डिहाइड्रेशन। ठीक है, यहाँ पे होगी डिहाइड्रेशन। कैसे होगा, जब हीट करेंगे तो जो कार्बोक्सिलिक एसिड का है सी ओ एच का ओ एच, इसका एच, मतलब एसिड जब अमीनो ग्रुप से रिएक्शन करेगा तब अमाइड बना देगा। देखिए ये बन गया अमाइड ग्रुप सी ओ एन एच। देखिए फिर से यहाँ ऐसे करेगा, जब इसको हीट करेंगे तो क्या निकलेगा, वाटर।
क्या निकलेगा? वाटर। कैसे? इसका OH, इसका H, दोनों आपस में रिएक्शन करके ये ग्रुप बना देंगे, मतलब C डायरेक्टली इससे अटैच हो जाएगा N से, NH से। ये हो गया C डायरेक्टली NH से अटैच हो गया, मतलब ये एमाइड में कन्वर्ट हो गया है। Amino plus acid reaction group किया तो एमाइड में कन्वर्ट हो गया। तो इस पूरे प्रोडक्ट का नाम जो बना है फाइनल साइक्लाइज हुआ, ठीक है, ये है वन अमीनो हाइडेंटोइन। यहाँ पे कह सकते हैं साइक्लाइजेशन हुआ है, साइक्लाइजेशन हुआ है, क्या हुआ? साइक्लाइजेशन, ठीक है। ये था आपका फर्स्ट स्टेप। सेकेंड स्टेप में क्या होगा? Condensation of one amino hydantoin with five nitro two furaldehyde. ये देखिए one amino hydantoin react with five nitro two furaldehyde. Numbering कर लीजिए one two three four five. तो फाइव पोजीशन पे क्या लगा? नाइट्रो, ये फाइव पे नाइट्रो, टू पे क्या? फॉर्मल्डिहाइड ग्रुप, एल्डिहाइड ग्रुप। तो ये दोनों आपस में रिएक्शन करेंगे, कौन कौन से? वन अमीनो हाइडेंटोइन का ये अमीनो ग्रुप का एच टू, ठीक है, अमीनो ग्रुप का वन अमीनो हाइडेंटोइन का वन पोजीशन पे जो अमीनो ग्रुप लगा उसका एच टू, और इसकी जो फाइव नाइट्रो टू फॉर्मल्डिहाइड का टू पोजीशन पे ओ लगा है, ये ये दोनों आपस में रिएक्शन करेंगे, इसका ओ और इसका एच टू, क्या निकालेंगे? वाटर, ठीक है। और आपका ये वाला जो ग्रुप है वो इससे अटैच हो जाएगा। देखिए, ये देखिए, ये हमने इतना सेम ले लिया, इतना, ठीक है। ये देखिए एन ओ टू, ये फ्यूरान हो गया, ये फ्यूरान हो गया, ये सी एच, ये सी एच, ठीक है। और साथ में ये डबल बॉन्ड किसके साथ हो गया, यहाँ एन, और ये पूरा हाइडेंटोइन ग्रुप, ये पूरा हाइडेंटोइन। तो ये फाइनल प्रोडक्ट बन गया nitrofurantoin, ठीक है। अब बात हम करें इसके यूजेज की, it is a broad spectrum antibacterial drug, ये एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम antibacterial drug है। दूसरा, it is use to treat, it is used as, as an urinary antiseptic drug. Third use है, it is use to treat urinary tract infection. जब यूरिनरी ट्रैक में इन्फेक्शन होता है उसके ट्रीटमेंट में भी इसको यूज कर सकते हैं। और नॉर्मली ये एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम antibacterial drug है। Thank you.